नमस्कार, मैं हूं गजेंद्र सिंह और आप खुल चुके हैं news diggy. आज मौजूद हैं वृंदावन में, वृंदावन के वार्ड नंबर इक्यावन में। जैसा कि आप सबको पता ही है कि उत्तर प्रदेश में nikay chunav की शुरुआत हो गई है। दो चरण में चुनाव होने हैं, पहला चार मई को और दूसरा ग्यारह मई को। मगर मथुरा वृंदावन नगर निगम जो पहली बार दो हज़ार सत्रह में ही नगर निगम बना, उसके चुनाव चार मई को होने हैं। और वार्ड नंबर इक्यावन से हमारे साथ मौजूद हैं भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी हैं mukesh saraswat जी, जिनसे हम बात करेंगे, जानेंगे कि क्या कुछ मुद्दे हैं जिनको लेकर आप जनता के बीच में हैं इस बार।
देखिए, nikay chunav जो होता है वो आप जानते हैं कि वो जो जनता की मूलभूत आवश्यकताएं उनसे जुड़ा हुआ चुनाव होता है, क्योंकि गृहिणी हों या बच्चे हों या उनके घर में पारिवारिक जन हों, सारे लोगों को ही सफाई व्यवस्था की ज़रूरत पड़ती है, सफाई की ज़रूरत है, लाइट की ज़रूरत है, पानी की ज़रूरत है, और हमारे यहाँ का पूरा वातावरण सही रहे। अब जैसे अभी गर्मी का टाइम है या बारिश का समय आएगा तो मच्छरों का प्रकोप बढ़ जाता है, तो उसकी जो है फॉगिंग मशीन की ज़रूरत है। तो ये सारे संसाधन एक नगर निगम के माध्यम से ही उपलब्ध हो सकते हैं या निकाय के माध्यम से उपलब्ध हो सकते हैं। तो ये जो जनता की मूलभूत आवश्यकता है उससे जुड़ा हुआ चुनाव है। तो अगर क्षेत्रीय पार्षद पढ़ा लिखा होगा, एजुकेटेड होगा, वो अपने मुद्दों को, क्षेत्रीय मुद्दों को जो है ठीक ढंग से अधिकारियों के सामने या मेयर साहब के सामने रख सकेगा, तो क्षेत्र की मूलभूत आवश्यकता उनको अपनी पूर्ति कराएगा। और इसके साथ साथ ही, क्योंकि नगर निगम में आप जानते हैं संसाधन बहुत हैं, पैसा भी बहुत आता है नगर निगम के माध्यम से, तो और जो रोड है, आगे समय रोड का अच्छा हो, पार्क हैं, पार्कों पार्कों का सौंदर्यीकरण हो, तो ये सारे बहुत सारे मुद्दे हैं। इसके साथ ही क्योंकि मैं भाजपा से चुनाव लड़ रहा हूं, तो आप एक चीज़ बताइए, वैचारिक एक संगठन है भाजपा, क्यों विचारों को लेके हम लोग आगे चलते हैं। ये देश जो है आप जानते हैं आध्यात्मिक देश है अपने यहाँ का। तो पहले जो लोग कहते थे कि धारा तीन सौ सत्तर नहीं हटी, सब करके दिखाओ, तो अब करके भी दिखा दिया। आगे समझ में राम मंदिर का मुद्दा था, पहले कहते सब बनवा के दिखाओ, खाली ये तो मुद्दे को जीवित रखना चाहते हैं, तो अब बनवा के भी दिखा दिया। तो ये वैचारिक वैचारिक मतभेद भी हैं, तो हम एक विचारधारा के साथ में आगे बढ़ रहे हैं, तो ये भी एक बहुत बड़ा मायने रखता है। और साथ ही विचारधारा के साथ साथ हम लोगों को अपना, आप अभी आप देखो योगी जी की सरकार है, तो आपने देखा सुशासन कितना अच्छा है, गुंडा राज बिल्कुल ख़त्म है, तो एक सुशासन की व्यवस्था भी बहुत बहुत अच्छी है। तो इन सारे मुद्दों को लेकर हम जनता के बीच में जा रहे हैं जा रहे हैं और निश्चित ही जनता हमको आशीर्वाद देगी।
आपने कहीं ना कहीं एक वो भी बात की कि राम मंदिर की हम बनाने की हमने बात करी तो वो बनवाया, तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी पे ये भी आरोप लगते हैं कि वो एक धर्म को लेकर आगे चलती है, बाकी लोगों को, बाकी लोग धर्मों पे इतना ध्यान नहीं है, एक हिंदू धर्म के लिए भी काफ़ी आरोप लगते हैं।
नहीं, आप एक चीज़ बताइए मुझे, ये आरोप प्रत्यारोप तो लगाना दूसरी चीज़ है, परंतु आप मुझे एक ऐसी चीज़ ढूंढ के बता दें जिसने भाजपा ने किस धर्म का विरोध करा है।
हम्म। हम्म।
बात ये नहीं है, बात है सिर्फ विचारधारा की। आप समझिए मेरी बात को। अब ये लोग तो कहने को क्या कहते हैं, किसी धर्म विशेष के प्रति अगर भाजपा के किसी व्यक्ति ने टिप्पणी की हो या कुछ उनका नुकसान किया हो तो आप मुझे बताएं।
हम्म।
भाई ये सनातन धर्म को आगे बढ़ाना ये हमारी एक पद्धति है, एक हमारा सिद्धांत है। और सनातन धर्म, बात समझिए, ये कोई एक धर्म नहीं है। आप ये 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 जीवन जीने की शैली है।
हम्म।
आदमी को कैसे रहना है, आप समझिए मेरी बात को, उसको जीना सिखाती है, चाहे मुस्लिम सही चाहे ईसाई सही। एक से सनातन तो एक चीज़ बताओ, परंपरा है कि हमको इस दुनिया में कैसे रहना है, तो धर्म विरोधी तो कोई बात ही नहीं है।
हम्म। जैसे कि अभी आपने सुशासन की भी बात करी, तो अभी हमने हाल में ही देखा है कि सत्रह पुलिस वालों के बीच में अतीक अहमद का गैंगस्टरों ने मर्डर कर दिया, तो आप उसको कैसे देखते हैं? पुलिस वहाँ पे कैसे नाकाम हो जाती है और हम वही कह रहे हैं कि सुशासन है।
आप ये बताइए मुझे, पुलिस में पुलिस वालों के खिलाफ में कार्रवाई हुई कि नहीं हुई?
हम्म।
आप एक चीज़ बताइए, राजीव गांधी जी के राजीव गांधी जी का जो मर्डर हुआ वो भी तो कितनी सिक्योरिटी, वो तो एसपीजी सुरक्षा में थे।
हम्म।
तो जिसको जो कांड करना, मेरी बात समझिए, वो एक आपराधिक प्रवृत्ति के व्यक्ति थे, समझना मेरी बात को, और आपराधिक प्रवृत्ति के व्यक्ति के दुश्मन बहुत होते हैं, तो वो अपनी जान पर खेल के उन्होंने ये काम करा है, समझिए।
हम्म। हम्म।
और जो पुलिस वाले थे सारों सस्पेंड किया गया, परंतु एक ऐसे व्यक्ति के पीछे दुनिया भर का ये विपक्षी लोग बवाल मचा रहे हैं, जिसका इतना बड़ा आतंक रहा हो, जिसने लोगों का जीना दुश्वार कर दिया हो। आप ये बताइए, उमेश पाल जी का मर्डर हुआ तो कितने लोग सामने आए, तो वो भी तो, उसका भी तो परिवार नष्ट हुआ ना, तो उसकी भी बात करनी चाहिए।
हम्म।
एक अतीक अहमद उस गुंडे की बात हम कर, कर रहे हैं, तो उमेश पाल जी को भी दिखाना चाहिए।
तो आप कहीं ना कहीं ये कह रहे हैं कि हम सारे धर्मों को साथ लेके चलते हैं और सुशासन भी मजबूत है। खैर हम इन पे आएंगे, मगर अभी नगर निगम के चुनाव हैं, तो मुद्दा ये है कि मथुरा वृंदावन की जब बात आती है तो दो मुद्दों पे भारतीय जनता पार्टी विफल दिखती है। दिखता है कि पहले मेयर थे वो भी भारतीय जनता पार्टी के थे, उससे पहले चेयरमैन भी भारतीय जनता पार्टी के थे, तो एक बंदरों की समस्या बड़ी समस्या बनती है और एक यमुना की सफाई की समस्या बड़ी समस्या बनती है। कहते हैं कि वादे हर पार्टी में हुए। कल ही मैं मथुरा में एक सर्वे कर रहा था तो लोग कह रहे थे कि मेयर से लेके राष्ट्रपति तक भारतीय जनता पार्टी का है, मगर यमुना साफ नहीं हुई।
देखिए, अगर मैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश में चुनाव हो रहा हूँ, उत्तर प्रदेश की अगर आप बात करें तो मैं वृंदावन और मथुरा की आपको बता सकता हूँ। हमारे वृंदावन में जितने भी नाले हैं, आप जाएंगे ग्राउंड लेवल पर देखेंगे तो सारे के सारे नाले, गंदा सीवर जो है वो अब यमुना जी में नहीं जा रहा है, सारे के सारे नाले टेप कर दिए गए हैं।
हम्म।
ऐसे ही मथुरा की स्थिति है, मथुरा के लिए भी नाले टेप कर दिए गए हैं। और रही बात यमुना की शुद्धिकरण की, तो ऐसा नहीं है भाई साहब, ये बहुत बड़ा मिशन है, धीरे धीरे उस चीज़ में परिवर्तन हो रहा है, आपको दिखाई भी दे रहा होगा कि पहले तो लोग बात भी नहीं करते थे इसकी, आप समझिए।
हम्म। हम्म।
अब कम से कम धरातल पे ये चीज़ें आ तो रही हैं, हम लोग प्रयास तो कर रहे हैं। हर चीज़ को देखो, सम, एक, एक प्रक्रिया लगती है, एक समय सीमा होती है, तो ऐसा नहीं है। हम इस इस मुद्दे को लेके पूरे जागरूक हैं। यमुना महारानी हमारी सबकी आराध्य हैं। तो हम सब लोग इस मुद्दे पे बहुत ही गंभीर हैं और अपने शीर्ष नेतृत्व को इसके बारे में निश्चित ही हम अवगत कराएंगे कि जल्द से जल्द इसका भी समाधान हो। रही बात बंदरों की, तो बंदरों पर भी हम लोग गंभीर हैं, परंतु क्योंकि बार बार चीज़ें आ जाती हैं कि बंदर एक वन्य जीव है, समझना मेरी बात को कि भाई आ, हम लोगों ने भी थोड़ा सा अपना जो शहरीकरण हुआ है उनका वो हुआ है, कई बार अभियान भी चलाया गया, बंदर पकड़े भी गए, दूसरी जगह स्थानांतरित भी किए गए। तो अब आएगा बोर्ड आएगा, निश्चित ही हमारे विनोद जी जो हैं बहुत ही पढ़े लिखे शिक्षित व्यक्ति हैं, उनका बोर्ड गठित होगा तो हम इन मुद्दों को उठाएंगे और ईश्वर की कृपा से हम बांके बिहारी के आशीर्वाद से हमें इतना शक्ति और संबल प्रभु दे कि इन मुद्दों को उठा के हम जनता की भावनाओं के अनुरूप काम कर सकें।
आपको क्या लग रहा है भारतीय जनता पार्टी की जो लड़ाई है वो किससे है, या एक तरफा जीत होने वाली है या कांग्रेस को आप मान रहे हैं गेम में?
अब ये तो अब कांग्रेस की तो आप जो छींचा लेदर हो रही है, अब मुझसे ज़्यादा आप इस news से हैं तो आप ये बताओ क्या क्या स्थिति हो रही है। तो अब अब लड़ाई तो ये बताओ थोड़ी बहुत जो होनी थी वो तो वहाँ के बिहारी कृपा है वो भी खत्म हो चुकी है। लड़ाई है कहाँ है आप बताइए? लड़ाई तो आपस में लड़ रहे हैं, हमारे यहाँ कोई लड़ाई हो तो आप बताइए भाई। एक व्यक्ति को हमारे यहाँ टिकट मिल गई, कोई किसी ने विरोध में कोई आया क्या? उनके यहाँ क्या स्थिति बन रही है आप तो देख रहे हो भाई साहब, आज भी बहस हो रही है। अभी अभी मेरे पास में खबर थी कि सौ सौ वकील दोनों लोगों के खड़े हैं डीएम साहब के उसमें। तो पहले तो अपने मुद्दों को ही सुलझा लें, आपस में ही अपना वो कर लें, तो हमारे हमारे हमसे तो फिर लड़ाई हो कहाँ पाएगी।
आपको लग रहा है फ़ायदा होगा भारतीय जनता पार्टी को इस चीज़ का? क्योंकि जैसे 2017 में अखिलेश यादव की पार्टी में जिस तरीके से गृह क्लेश हुआ था उसका फ़ायदा मिला था योगी जी को, और अभी जिस तरीके से नगर निगम की बात पे बात करूं तो जो एक प्रत्याशी को ना उतार पाना मैदान में, वो कहीं ना कहीं नाकामयाबी बनेगा कांग्रेस के लिए।
नहीं, आप देखिए, मुझे एक चीज़ बताइए, हम तो अपने भाई साहब हमने जो विकास कराया है, हमारे जो मुद्दे हैं, हमारे जो विचार हैं, दूसरी पार्टियां क्या कर रही हैं हम उनके अंदर झांकते ही नहीं हैं। हमारे जो अपने विकास हैं हम तो उनको लेके आगे बढ़ते हैं, सबका साथ सबका विकास। हमने जो विकास करा है हम अब उन मुद्दों को अपने मुद्दों पे बात करते हैं, हमने ये अमुक काम कराया, हम दूसरी कमियां गिनते ही नहीं है। मेरे अपने वार्ड की बात बताऊं कि अमुक पार्षद ने ये करा या नहीं करा, मुझे इस चीज़ से मतलब नहीं, मुझे क्या करना है मैं उस चीज़ को लेके आगे बढ़ रहा हूँ। ऐसे ही हमारे मेयर साहब समझना मेरी बात को, हमें क्या करना है, हमको वो चीज़ रखनी है, पीछे क्या हुआ, दूसरी पार्टी क्या कर रही है, हम इन चीज़ों में जाते नहीं हैं। वाद विवाद की स्थिति तो अपनी है ही नहीं।
आप जनता से क्या अपील करना चाहेंगे, वार्ड इक्यावन की जनता आपको क्यों वोट दे?
देखिए, वार्ड इक्यावन की जनता मुझे इसलिए वोट देगी क्योंकि मैंने ज़्यादातर जो इधर का क्षेत्र है हमारे, मैं यहाँ से प्रधान रहा हूँ, अभी निवर्तमान प्रधान था, अभी ये अभी ये क्षेत्र जो है उसमें शामिल हुआ, उन्होंने मेरा कार्यकाल देखा है। एक प्रधान के कार्यकाल में वही समझना मेरी बात को, और संस्थाओं के माध्यम से बारह करोड़ रुपए के कार्य कराना एक प्रधान के लिए एक बहुत बड़ी चीज़ है। तो हमने विकास प्राधिकरण के माध्यम से, जल निगम के माध्यम से, आरईएस के माध्यम से, सांसद निधि से, विधायक निधि से इतने कार्य क्षेत्र की जनता के लिए कराएं कि वो निश्चित रूप से हमें आशीर्वाद देगी।
कहीं ना कहीं आपने देखा कि हमारे साथ थे वार्ड नंबर इक्यावन के प्रत्याशी भारतीय जनता पार्टी के mukesh saraswat जी। उनका कहना है कि जब वो प्रधान थे तो उन्होंने अपनी क्षमता से ज़्यादा कार्य जनता के लिए किया, इसीलिए उन्हें दोबारा एज अ पार्षद प्रत्याशी के रूप में भी अपना आशीर्वाद दें और उन्हें जीत हासिल कराएं, ऐसा कुछ कहना है mukesh saraswat जी का। कैमरा पर्सन अंकित के साथ मैं गजेंद्र सिंह, वृंदावन।